लवेस एकड़ेवी में आप सभी का सवगत है तो इस लेक्चर से हम नया चाप्टर स्टार्ट केने वाले तो चाप्टर नूमर कुंसा है हमारा चाप्टर नूमर 5 फ्रॉम मैथमेटिक्स पार्ट 1 तो यह पहले लिख लो कि यह चाप्टर कितने मार्स के लिए आता है आपको एकड़ेव में 8 मार्क्स के लिए तो सबसे सिंपल चाप्टर कौन सा होगा तो प्रोबैबिलिटी चाप्टर है तो यह आगे हम पढ़ेंगे कैसे सिंपल है इसके क्वेस्टन सारे सिंपल होंगे आप कौंसर्स लिखने भी कोई दिकत नहीं होगी कैलकुलेशन भी आसान हो लिए तो यह सबसे सिंपल चाप्टर है और 8 मार्क्स पूरे के पूरे आपको देखें जा सकता है तो इसके अच्छे से से सकता तो प्रोबायबिलिटी होता क्या है तो प्रोबैबिलिटी नियु शक्यता इसको अमरठी में बोलेंगे तो शक्यता पौसीबिलिटी तस होते हैं दो साइड तो अगर मैं टॉस करूंगा हरे क्रिकेट मैच से पहले क्या होता है अगर टॉस करूंगा तो पॉसिबिलिटीज क्या होंगी एक तो वह हैड्स आएगा देखो अगर एक तो टेल्स तो कॉइन अगर टॉस होगा तो कॉइन की दो ही पॉसिबिलिटीज लैड्ड वह जब जमीन पे लैड्ड होगा तो दो ही पॉसिबिलिटीज बनेंगी एक तो हेड्स आएगा और एक तो टेल्स आएगा तो देखो यह दोनों क्या बन गई हमारी पॉसिबिलिटीज मतलब यह क्यों पॉसिबिलिटी थी सब्सक्राइब हुआएग लिए के साथ कनवेजन होने वाला है वह देखेंगे तो पहले पॉसिबिलिटी देखते हम समझ लेठे कि पॉसिबिलिटी होता है देडिन डाइस और एक example देता हूँ आपको dice का तो आपने मरठी में गेम सुना होगा सापशीडी उसमें क्या होता है हम dice फेकते हैं यहाँ photo भी display हो जागा तो dice के उपर six faces होते हैं तो six faces पे हर एक face पे नया number होता है तो six faces के लिए six number कौनसे कौनसे होते हैं 1,2,3,4,5,6 यह से छे number होते है छे faces के लिए dice के अगर dice आप toss कर दोगे तो क्या possibility बनेगा या तो एक मिलेगा या तो दो या तो तीन, चार, पार, छे कौन हर एक बार आपने जब-जब toss किया होगा तब-तब आपको सिर्फ एक ही possibility भी लेगी इन 6 numbers में से कौन सा तो भी एक ही number आपको मिलने वाल है वो ही क्या होती है हमारी possibilities the next point पढ़ता है हमारा चलो next point पढ़ता है यहां definition भी display होज़ेगी तो random experiment होता क्या है an experiment in which all the possible results are known in advance but none of them can be predicted with the certainty is called as random experiment तो देखो कहना क्या चाते है हमें result पहले से ही पता होगा क्या क्या पता है मैंने result पहले से ही पता होगा क्या आने वाला है पर predict नहीं कर सकते कि fix वही आने वाला है कि नहीं तो देखो coin में मैंने क्या पता है था heads या tails ये दोनो possibilities बन सकती है heads या tails तो देखो अब मुझे जब coin toss करूँगा तब ये पहले से ही पता होगा result पहले से ही and in advance definition में कहा दिया है result पहले से ही पता होगा क्या है एक तो heads आएगा या तो tails आएगा पर ये predict करना मुश्किल है कि fix वही आएगा तो इसको क्या बोलते है random experiment क्योंकि हमें result क्या होने वाला है वो पता है पर fix नहीं बता सकते कि वही चीज उपर आने वाली है तो देखो toss करते वक्त heads या tails ये दोनों possibilities बनती है हमारी पर मैं fix नहीं बता सकता कि heads आएगा या tails आएगा तो वही क्या होता है हमारे random experiment जिसमें हमें result उसके पहले से ही पता होते है पर result वहीं आएगा के नहीं यह हम predict नहीं कर सकते वेसे ही dice के लिए तो dice में देखो क्या हो जाएगा कितने result आने की possibilities है छे result आने की possibilities है इन 6 numbers में से भी कौन सा भी एक number आपको dice के उपर मिनने की possibility होती है तो देखो अब मुझे result पता है कि इन 6 possibilities में कौन सा भी एक result आपको मिलने वाला है पर यह fix predict नहीं कर सकता कि इसमें कौन सा number वही उपर के surface पे आएगा तो वही है इसको क्या बोलते हैं random experiment next अब देखते हैं outcome की definition क्या होती है outcomes क्या होती है the result of random experiment is called outcome तो देखो अब हमने जो random experiment किये थे उसके जो result आएंगे वो क्या होंगे outcomes तो देखो जैसे कि मैंने बताया था coin के लिए तो head के लिए h पकड़ लेता हूं and tail के लिए t पकड़ लेता हूं तो यह दोनों क्या बनेंगे हमारे outcomes same for dice के लिए देखो dice के लिए देखो क्या हो जाएगा one two three four five six यह छे मेरे क्या बन जाएंगे outcomes तो जो result होता है किसका random experiment का जो result हता है उसको किसम क्या बोलते है outcomes then equally likely outcomes क्या बता है तो equally likely outcomes a given number of outcomes are said to be equally likely if none of them is expected to occur in a preference to the other तो देखो example में क्या दिया है when we toss a coin the head of head or tail is equally likely outcome जिसमें equally likely probability possibility जैसे कि coin के example में देखो coin के example में half possibility कौन से होगी अगर मैं एक बार वो coin toss कर रहा हूं तो half possibility 50% chances heads के बहुते हो सकते हैं and 50% chances tails के बहुते हैं तो वही हम क्या बताते हैं possibilities हैं तो इस को इस term को क्या बतेंगे हम equally likely outcomes तो solve करते हैं हमारा इस chapter का practice set 1 देखो मैंने बताता बहुत simple chapter है बहुत easy भी है तो solve करते है practice set 5.1 तो solve करते है हमारा practice set 5.1 बहुत simple और बहुत छोटा इस दिसे तो देखो question number one में क्या दिया है हमें how many possibilities are there in each of the following हमें हर एक example के लिए कितनी possibilities हम बना सकते हैं वो हमें calculate करना है first में क्या करना है वनिता नोज the following sites in महाराष्टा she is planning to visit one of them in in her summer vacation तो पहले place का नाम के है अजंटा दिन महाब्रेश वर थर्ड लोनार सरुवर फॉर्थ ताडवा wildlife century 5th अबोधी अमबोधी 6th राइगर 7th माथेराण and 8 आनन्दवन तो देखो कौन जाना है summer vacation के लिए वनिता वनिता को अगर summer vacation को जाना है तो उसको पहले places मालूम होना चाहिए तो यहां वनिता को कौनसे कौनसे places पता है आठ places की हमें जान कर लिए आठ places वनिता को पता है यह हमें question में दिया हुआ है कौनसे कौनसे अजन्टा महाबैश्यवर लोनार स्वरोवर ताडवा वाइड़ डाइब century अंबोली राइगर माथेराण and अनन्दवन तो देखो total 8 places को वह जा सकती है तो simply यहां possibilities कितने हो जाएंगी 8 तो answer में का लिखेंगे वेनिता कैन विजेट एने ओफ 8 places इन महाराष्यटा तो शुक्त वनिता कैन्टा कैन विजेट इन कि एन आफ एट एनिओफ वन के रिखेंगि एनि आफ वन पैसे अई択 Other आउट आप अउटअ आफ एट प्लेसेशआ है इन महाराष्ट्रा तो देखो कितने possibilities बनेंगे वो eight places को मतलब अगर एक को जाना होगा तो कितने places में से eight places में से वो एक किसी को भी place में visit कर सकती है तो महाराष्ट्रा में total उसके लिए possibilities कितने बनेंगी so there are कितने possibilities eight possibilities वह हमें सिर्फ calculate करना करना था कि तो नौट डाउन कर लो बहुत simple question है वनिता के विजट एनी वन आउट आफ एट places in महाराष्ट्रा there are total कितने possibilities बता है मैंने eight possibilities क्योंकि eight places के हमें जानकारी दीद गई थी कि जो की वनिता को पता है तो नौट डाउन इस आंसर बिल सेकंड के लिया है मैं देखो second question में दिया है कि any day of a week is to be selected randomly week में total कितने दिन होते week में seven days होते तो लिखते है in a week in a week there are कितने days होते है seven days तो इन seven days में से मुझे कौन सा भी एक पिक करना होगा तो मेरे प्लास कितनी possibilities होंगी seven possibilities हो जाएंगी साथ दिन तो साथ possibilities तो आंसर क्या हो जाएगा दियर आर दियर आर seven possibilities तो नोट डाउं कर लो आंसर seven possibilities तो सेकंड का अंसर क्या बनेगा seven possibilities then third पे आते हैं हमारे देखो third में क्या दिया है मैं select one card from the pack of 52 cards तो देखों अब हमें क्या करना है एक card select करना है किस में से 52 cards में से हमें सिर्फ एक card select करना तो पहले तो there are कितने total there are 52 cards 52 cards and what we have to select only one card तो there are कितने possibilities बन जाएंगे there are 52 possibilities क्योंकि 52 cards के बीच में से हम एक card select करने माले तो answer क्या बनेगा there are there are 52 possibilities तो यह not down कर लो answer क्या बनेगा 52 possibilities then अब आते हैं हमारे फर्थ question पर जो कि शायर लास्ट होगा हां लास्ट ही है इस exercise का क्या दिया है one number from 10 to 20 is written on each card select one of the card one card randomly तो देखो अब यह थोड़ा सा ट्रिक है आपको अच्छे से पढ़ना बढ़ेगा यहां क्या दिया है तो दिया है one card selected from 10 to 20 तो देखो 10 to 20 मतलब कौन से कौन से से कार्ड आएंगे 10 वाला भी आएगा 11 12 13 14 15 16 17 18 19 and 20 तो यह किन लोग हम गड़बडी में क्या कर देखे 10 to 20 मतलब 10 कार्ड ऐसा नहीं करना है अच्छे से question पढ़ो तो आपको समुझ में आएगा कितने कार्ड्स हो जाएंगे एक दो तिन चार पात्च छे साथ आठ नो दस ग्याद तो देरार को इन टोटल कितने कार्ड इन कर लोगा तो पॉसिबिटिटीच कितने बनेंगी 11 कार्ड इस इको तो एलोब पॉसिबिटीच तो गड़ डोटल टोटल है एलेवन पॉसिबिलिटी यह आएगा आपका अंसर किसके लिए पॉसिबिलिटी जॉरी फॉर्थ सब्क्वेशन फॉर्ण कर लो यह सारी चीज़े यही हमें यही खतम होता है हमारा प्रैक्टिस चैट 5.1 एंड फर्स लेक्टर अफ्चेप्टर प्रोबाबिलिटी तो नेक्स लेक्टर में हम क्या देखेंगे प्रैक्टिस सेट 5.2 एंड उसके आगे जो सैंपल किजिए वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के सार शेयर कीजिए थैंक्यू तो दोस्तों लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और शेयर भी कीजिए